हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर में हम करेंगे efficiency of butt joint problem number two. Problem number one मैंने पहले ही अपलोड कर दी है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, आप वहाँ से जाके देख सकते हो। तो आज हम करते हैं problem number two on efficiency of butt joint. तो ये हमको फिगर गिवन है और हमको यहाँ पे गिवन है M twenty bolts grade four point six और स्टील की ग्रेड हमको गिवन है F E four one zero E two five zero. हमको ये प्लान भी गिवन है इसका कनेक्शन का, तो हमको निकालनी है एफिशिएंसी। तो एफिशिएंसी का सबसे पहले हम फार्मूला देख लेते हैं कि एफिशिएंसी का फार्मूला क्या होता है। तो एफिशिएंसी का हमारे पास फार्मूला है वो है strength of joint upon strength of solid plate. तो इस एफिशिएंसी निकालने के लिए हमको ये दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहले हम निकालते हैं स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट। तो हम देख लेते हैं स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट कैसे निकलेगा। तो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट आपको मालूम होगा कि स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट होता है लीस्ट ये थ्री वैल्यूज़ का। हमारे पास तीन दो क्राइटेरिया होते हैं। एक तो होती है पहले हमको प्लेट स्ट्रेंथ निकालनी पड़ती है और दूसरी हमको बोल्ट स्ट्रेंथ निकालनी होती है। फिर हम इन तीनों वैल्यूज़ में से लीस्ट लेते हैं जो हमारा होता है स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट। तो प्लेट स्ट्रेंथ के अंदर तो आपको एक निकालनी है जो कि है टी डी एन, मतलब design strength of plate in due to rupture of critical section. और बाकी के दो जो होते हैं वो आपके बोल्ट स्ट्रेंथ होती हैं। पहला होता है बोल्ट स्ट्रेंथ इन शीयर और दूसरा होता है बोल्ट स्ट्रेंथ इन बियरिंग। तो इन दोनों का जो लीस्ट होता है वो बोल्ट स्ट्रेंथ कहलाता है और इन तीनों का जो लीस्ट होता है वो हमारा स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट कहलाएगा। तो एक एक करके हम तीनों निकाल लेते हैं। सबसे पहले हमको यहाँ पे जो गिवन है उससे हम कुछ वैल्यूज़ लिख लेते हैं। जैसे कि हमको एम ट्वेंटी गिवन है तो डायमीटर ऑफ बोल्ट इससे हमको मालूम चलता है ट्वेंटी, मतलब ये डायमीटर हो गया बोल्ट का ट्वेंटी। और अगर डायमीटर ऑफ होल क्या होगा तो उसमें आप टू ऐड कर दें डी में तो आपको डायमीटर ऑफ होल मिल जाएगा। ये होल का डायमीटर है जो कि बड़ा होगा, तो D O twenty two M M. आपको पिच दे रखी है सिक्सटी एम एम। पिच क्या होती है? Distance between bolt bolt hole से बोल्ट होल की, और in the direction of force, मतलब जहाँ पे आपको लोड लग रहा है उसकी डायरेक्शन के अंदर, मतलब पैरेलल, तो वो होती है आपकी पिच। ये आपकी पिच हो गई। और गेज डिस्टेंस जस्ट अपोजिट है, बोल्ट से बोल्ट की डिस्टेंस परपेंडिकुलर टू लोड, तो गेज होगी सिक्सटी गिवन है। और आपको एच एज और एंड डिस्टेंस गिवन है यहाँ पे फोर्टी। एंड डिस्टेंस आपकी यहाँ ये एंड डिस्टेंस होती है प्लेट के एंड से बोल्ट्स के बीच की डिस्टेंस एंड डिस्टेंस, और एज डिस्टेंस होती है आपकी एज से पहले बोल्ट की डिस्टेंस, ये एज, तो ये भी फोर्टी है। अब आपको ग्रेड फोर पॉइंट सिक्स गिवन है तो आप इसे दो वैल्यूज़ निकाल सकते हो, एफ वाई बी और एफ यू बी बोल्ट्स के लिए। तो आपको फोर पॉइंट सिक्स गिवन है, मैं आपको बता दूँ कैसे निकालते हैं। एफ वाई बी आपको निकालना है तो आपको सिर्फ फोर और सिक्स को मल्टीप्लाई करना होगा। तो फोर और सिक्स को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा ट्वेंटी फोर। तो फोर मल्टीप्लाई सिक्स क्या होता है, ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर में एक आगे जीरो जोड़ दिया तो एम मेगा पास्कल है ना। और एफ यू बी क्या होता है, तो एफ यू बी ये फोर है, इसके आगे आपको सिर्फ दो जीरो लगाना है तो वो हो गया आपका एफ यू बी।
तरीका है। तो हमेशा ध्यान रखें एफ आई भी एफ यू बी से बड़ा होता है। तो अब आप देख लें स्टील के लिए F E four one zero E two five zero given है, तो एफ यू बड़ा होता है, तो कौन सा एफ फोर वन जीरो ये हुआ और एफ आई क्या हुआ टू फाइव जीरो, तो ये निकल जाएगा और ये दोनों मेगा पास्कल यूनिट। अब मैं आपको बताया स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट, तो हम स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट के लिए सबसे पहले कर लेते हैं स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट्स का। तो सबसे पहले हम निकालेंगे स्ट्रेंथ ऑफ प्लेट्स। आपको ये, ये फार्मूला कोड में आपके I S code के अंदर 800 में गिवन है, पेज नंबर 32 और 33 पे। मैं निकाल देता हूँ आपको, ये आपका I S code page number 32, यहाँ पे आपको टी डी एन का एक फार्मूला गिवन होगा point nine A N F U upon gamma M L. तो ये आपका plate strength in rupture of critical section का फार्मूला है। तो यहाँ पे वही gamma M L partial safety factor, F U ultimate stress, A N net effective area. आपको ए एन का भी फार्मूला अगले पेज पे गिवन होगा। ए एन होता है B minus N D naught. आपको ये टर्म जो है ये निगलेक्ट करनी है। निगलेक्ट इसलिए कर रहे हैं हम क्योंकि ये स्टैगर्ड पिच के अंदर यूज़ होती है। स्टैगर्ड कुछ मतलब इस तरह दिखेगी आपको, तो वो हमारी इसमें है ही नहीं, तो इन this case इसको ज़ीरो मान लो आप, तो आपकी बचेगी सिर्फ ये वाली, मल्टीप्लाई बाई टी कर देंगे हम। तो हमारा टी डी एन का formula point nine A N F U upon gamma M L, और ए एन मैंने बताया आपको B minus N D naught multiply by T. अब आपको सिर्फ वैल्यूज डालनी है। अब विड्थ ऑफ प्लेट आपको गिवन है, बी क्या होता है विड्थ ऑफ प्लेट, तो B minus N D naught, B होता है आपका 200, तो ये 200 minus N, N is your critical section. Critical section means the section which is weak. तो सबसे पहले हम देखें, अगर हम लोड यहाँ अप्लाई करेंगे तो सबसे पहले कौन सा सेक्शन इफेक्ट होगा, तो ये वाला सेक्शन सबसे पहले ब्रेक होगा, लाइकली टू ब्रेक। इस तरफ से हम देखें तो सबसे पहले ये तीन बोल्ट्स ब्रेक होंगे, तो ये हो गया हमारा क्रिटिकल सेक्शन। अगर इस तरफ से देखें तो ये तीन हो जाएंगे, तो यहाँ पे ये तीन हो गए, तो इसमें कितने नंबर ऑफ बोल्ट्स हैं, तो 3, तो वही हमारा एन होता है जो कि number of bolts in critical section, जो कि हमारे यहाँ पे 3। और डी ओ आपको गिवन है 22, तो क्या हो गया B minus N D naught multiply T, तो 200 माइनस थ्री एन और D O 22 multiply by thickness. अब ये थिकनेस क्या होती है वो देख लेते हैं कि थिकनेस क्या होती है। हमें थिकनेस का क्राइटेरिया गिवन है, summation of thickness of cover plate या फिर थिकनेस ऑफ मेन प्लेट। तो ये दो हैं, इन दोनों में से आपको लीस्ट देखना है, इन दोनों में से आपको लीस्ट सिलेक्ट करना है। क्या होता है summation of thickness of cover plate. अब आपकी देख लो कवर प्लेट्स यहाँ पे लगी हुई हैं, ये जो हमारी मेन प्लेट हो गई एटीन एम एम की मेन प्लेट है और सिक्स एम एम की दो कवर प्लेट्स हैं। तो कवर प्लेट्स की थिकनेस का सम करना है, तो 6 और 6, तो ये हो जाएगा हमारा twelve M M, six plus six twelve M M. और हमारी, अ, जो मेन प्लेट है उसकी थिकनेस क्या है, हमारे हमको दे रखी है एटीन एम एम, इसकी भी 18 और इसकी भी 18, तो eighteen M M thickness of main plate और summation of thickness of cover plate मतलब six plus six twelve M M. तो इन दोनों में लीस्ट हमको लेना है जो कि हमारा होगा थिकनेस जो टी है। तो इन दोनों में लीस्ट क्या है, तो ट्वेल्व एम एम, तो हमको टी लेना है ट्वेल्व एम एम। बस आपको यही चीज़ का इस क्राइटेरिया का ध्यान रखना है यहाँ पे, बाकी सब सेम है। तो मल्टीप्लाई बाय 12 करना है हमको, ध्यान रखना है 18 नहीं 12 करना है क्योंकि ये लीस्ट है। तो टी डी एन आएगा आपका point nine multiply two hundred Minus three into twenty two multiply twelve और F U four one zero है। Upon gamma M L is partial safety factor. अगर आपको ये नहीं मालूम तो ये पेज नंबर थर्टी पे गिवन है। पेज नंबर थर्टी पे ये gamma M L safety factors की वैल्यू है, गामा एम एल ये रही वन पॉइंट टू फाइव, तो वन पॉइंट टू फाइव किया। उसके बाद टी डी एन आपका आएगा four seven four six eight one point six zero. आप किलो न्यूटन में चेंज करो तो four seven one point six eight kilo newton. ये आपकी पहली फर्स्ट वैल्यू आई, जो कि ये है प्लेट स्ट्रेंथ के अंदर आपने ये स्ट्रेंथ निकाली टी डी एन। अब आपको दो और निकालनी है, फिर आपको देखना है कि लीस्ट कौन सी है। तो दूसरे ही हम निकालते हैं स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट्स के लिए। तो स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट्स के लिए सबसे पहले हम निकालेंगे शीयर के अंदर। तो शीयर के अंदर फार्मूला क्या है, पेज नंबर आपको थर्टी सॉरी सेवेंटी फाइव पे मिल जाएगा। सेवेंटी फाइव हम खोलते हैं कोड में हमारे सेवेंटी फाइव पेज नंबर पे उनको गिवन है ये। तो पेज नंबर सेवेंटी फाइव पे आपको ये रहा bolts, shear capacity of bolt given है, वी DSS बी का फॉर्मूला। तो वी DSS बी है V N S B upon gamma M B, जहाँ पे V N S B F U B upon root three N N N B plus N S A S B होता है। तो अब हम देख लेते हैं, हमने यहाँ पे फॉर्मूला लिख लिया है वी एन एस बी का, F U B upon root three N N A N B plus N S A S B. अब वी एन एस बी निकालने के लिए हमको एफ यू बी तो मालूम है, एन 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 एस क्या होते हैं, तो एन एन ये बट जॉइंट है हमारा, ये बट जॉइंट है, इसलिए हमको एन एस यहाँ पे वन और एन एस बी वन लेना है। इसका मतलब है number of shear planes passing through thread, और ये होता है number of shear planes passing through shank. तो दोनों में वन वन होगा क्योंकि ये बट जॉइंट है, तो दोनों का वन ले लिया। और N N A N B क्या होता है, तो थ्रेडेड पोर्शन का एरिया, तो होगा थ्रेडेड पोर्शन का एरिया होगा point seven eight pi by four times D square, और आपका शैंक पार्ट का एरिया होगा pi by four times D square. इसमें हमने पॉइंट सेवन एट का फैक्टर इंट्रोड्यूस किया है क्योंकि ये थ्रेडेड पार्ट का है, क्योंकि थ्रेडेड पार्ट हमेशा कम होता है, आपको मालूम होगा, ध्यान होगा, बोल्ट कुछ इस तरह से होता है थ्रेडेड पार्ट, तो वो उसका थोड़ा एरिया लेस होता है। तो वी एन एस बी का हम लिखेंगे तो four hundred F U B हमको मालूम है, फोर हंड्रेड गिवन है हमारे पास, upon root three one into point seven eight pi by four twenty square, D is your diameter of bolt plus one into pi by four times twenty square, तो ये आएगा आपका one twenty nine point one four kilo newton. अब आप देखें कि ये आपने निकाला है एक बोल्ट के लिए। अब आपको देख कितने बोल्ट हैं आपके पास कुल मिला के आपको देखना है कि बोल्ट्स कितने हैं, तो one two three four five six, तो आपके पास कुल मिला के ट्वेल्व बोल्ट्स हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि इस कनेक्शन को फेल होने के लिए सिर्फ ये छः बोल्ट काफ़ी हैं। इफ़ ये छः बोल्ट फेल हो जाते हैं, ये पूरे छः बोल्ट अगर फेल हो जाते हैं तो ये पूरा कनेक्शन फेल हो जाएगा। तो आपका इस कनेक्शन को फेल होने के लिए कितने मिनिमम बोल्ट्स रिक्वायर्ड हैं, तो सिक्स। तो आपको यहाँ पे सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, तो सिक्स एक बोल्ट के लिए आया तो सिक्स बोल्ट्स के लिए कितना होगा, तो six into V N S B करेंगे हम, जो हमने वैल्यू निकाली, तो six into one twenty nine point one four, तो आपका जो फाइनल वी एन एस बी आएगा सिक्स बोल्ट्स के लिए वो आएगा seven seventy four point eight four kilo newton. ये सिक्स बोल्ट्स के लिए आपको ध्यान है, सिक्स बोल्ट्स के लिए निकालना है आपको ये। अब आप डिज़ाइन स्ट्रेंथ देख लें, तो डिज़ाइन स्ट्रेंथ होती है आपकी वी डी एस बी सिर्फ इसमें कुछ नहीं है, गामा एम बी का डिवाइड ही करना है क्योंकि हम सेफ साइड रहना चाहते हैं तो पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड करना है। तो डिज़ाइन कुछ भी नहीं है, ये नॉमिनल था और ये डिज़ाइन के लिए हमको सिर्फ उसको गामा एम बी से डिवाइड करना है। तो गामा एम बी की वैल्यू हमको मालूम है 1.25 होती है, तो 1.25 से डिवाइड किया तो वी डी एस बी आएगा, जो कि डिज़ाइन है, डी का मतलब डिज़ाइन शियर इन बोल्ट, तो six one nine point eight seven kilo newton, ये दूसरी वैल्यू आ गई आपकी। अब आपने देखना है, आपने दो वैल्यूज़ निकाल, आपने आपने दो वैल्यूज़ कैलकुलेट कर ली हैं, पहली आपकी टी डी एन, दूसरी आपकी वी डी एस बी, दो आपने निकाल ली हैं। अब तीसरी निकालनी है वी डी पी बी, जो कि बोल्ट की है ना, इन बियरिंग। तो इन बियरिंग के लिए हम देख लेते हैं वही पेज नंबर 75। तो पेज नंबर 75 पे हम देखेंगे, यहाँ पे ये गिवन है बियरिंग कैपेसिटी ऑफ बोल्ट, इसके जस्ट पास में। तो वी डी पी बी क्या होता है, V N P B upon gamma M B. तो वी एन पी बी मतलब नॉमिनल का फॉर्मूला क्या है, तो two point five K V D T F U. जहाँ पे के बी क्या होता है, तो के बी होता है स्मॉलर ऑफ ये फोर वैल्यूज़ का जो लीस्ट है वो आपका के बी होता है। तो हम यही निकालना है, देख लेते हैं क्या है। तो K B V N N P B मतलब नॉमिनल का फॉर्मूला है two point five K B D T F U. K B है लीस्ट ऑफ this four, तो पहली है आपको E upon three D naught, E upon three D naught, दूसरी P upon three D naught minus point two five, तीसरी F U B upon F U और फोर्थ है वन। तो इन चारों का लीस्ट आपका के बी है। तो मेरे को आपको मालूम होगी ई होती है एंड डिस्टेंस, डी होती है, डी ओ होती है डायमीटर ऑफ होल। तो ई एच डिस्टेंस हमको क्वेश्चन में गिवन है, मैं आपको पहले बताया था एंड डिस्टेंस, एंड डिस्टेंस इस प्लेट के, इस होल के सेंटर और इस एच एंड तक तो होती है आपकी यहाँ पे गिवन है फोर्टी। तो ये एंड डिस्टेंस आपकी फोर्टी गिवन है, upon three multiply twenty two तो होगा पॉइंट सिक्स जीरो। अब P P upon three D naught minus point two five, तो पी क्या आपकी गिवन है, मैंने कहा पी होती है फोर्स के पैरेलल बोल्ट से बोल्ट होल की डिस्टेंस, तो ये होती है पी, ये गिवन है आपको क्वेश्चन में सिक्सटी, तो पिच आपकी सिक्सटी है, तो sixty upon three into twenty two minus point two five, ये क्या पॉइंट सिक्स फाइव। तीसरी F U B upon F U, F U B क्या है, तो ये रहा F U B four hundred M P है और एफ यू है आपका फोर वन ज़ीरो, तो four hundred upon four one zero, ये आपके आएगा पॉइंट नाइन सेवन। और लास्टली आपका वन, अगर ये नहीं हो तो वन लीस्ट ले लेना है। तो अब इन चारों में लीस्ट कौन सी है, तो आपकी पॉइंट सिक्स ज़ीरो, तो के बी की वैल्यू फाइनली निकल के आएगी पॉइंट सिक्स ज़ीरो, बाकी सब सेम ही है। तो वी एन पी बी का क्या है, two point five K B, K B आया point six zero, D diameter of bolt जो कि है ट्वेंटी, थिकनेस ट्वेल्व, मैंने आपको पहले ही बताया थिकनेस का वो क्राइटेरिया आपको यूज़ करना है, समेशन थिकनेस वाला मैंने जो आपको बताया था, summation of thickness of cover plate या फिर थिकनेस ऑफ मेन प्लेट का लीस्ट लेना आपको। तो कवर प्लेट की थिकनेस का सम क्या था, तो ट्वेल्व आ रहा था, और आपकी मेन प्लेट की थिकनेस कितनी है एटीन एम एम, तो दोनों में लीस्ट है ट्वेल्व, तो आपको थिकनेस यहाँ पे ट्वेल्व यूज़ करनी है। और ये रप्चर स्ट्रेंथ वाले में भी आपको थिकनेस वही यूज़ करनी है। तो यहाँ पे ट्वेल्व लिखा, फिर आपको एफ यू निकालना है, तो वो आपको एफ यू मालूम है फोर वन ज़ीरो। अब वी एन पी भी आप निकालेंगे तो आएगा one forty seven point six double zero kilo newton.
अब जैसे हमने इसमें निकाला था V N P V N S B निकाला था, ये निकला था एक बोल्ट के लिए। अब आपने total number of bolts multiply किए थे जो कि थे सिक्स इस कनेक्शन को फेल होने के लिए, तो सिक्स मल्टीप्लाई करके आपने निकाला था। अब वैसे ही आपको यहाँ पे एक बोल्ट के लिए आया है तो सिक्स बोल्ट के लिए निकालना है। तो सिक्स बोल्ट के लिए क्या होगा, we multiply six multiply कर देंगे वी एन पी बी में जो वैल्यू आई, तो इसमें सिक्स मल्टीप्लाई किया तो six into one four seven point six zero, तो वी एन पी बी आएगा eight eight five point six zero kilo newton. अब ये फाइनल वैल्यू नहीं है आपकी, डिज़ाइन आपको निकालनी है तो डिज़ाइन में आपको गामा एम बी का डिवाइड करना होगा। तो डिज़ाइन के लिए पार्शियल सेफ्टी फैक्टर का डिवाइड करेंगे आप तो वो आएगा eight eighty five point six zero upon one point two five, जो कि गामा एम बी की वैल्यू है, तो आएगा seven zero eight point four eight kilo newton. आप चाहो तो पहले इसमें डिवाइड करके आप बाद में सिक्स मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मतलब पहले इसमें सेफ्टी फैक्टर का डिवाइड करके आप बाद में सिक्स से मल्टीप्लाई करो। यहाँ मैंने यहाँ पे क्या किया, पहले सिक्स मल्टीप्लाई किया क्योंकि आपके सिक्स बोल्ट्स हैं मिनिमम फेल होने के लिए, उसके बाद मैंने पार्शियल सेफ्टी फैक्टर से डिवाइड किया है। तो ये आपको करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि डिज़ाइन चाहिए आपको, ये नॉमिनल है और ये डिज़ाइन आया सिक्स बोल्ट्स के लिए आया seven zero eight point four eight kilo newton. तो आपने तीसरी वैल्यू भी निकाल ली है, तीसरी आपकी है ये रही वी डी पी भी निकाल ली। अब तीनों में आपको लिस्ट देखनी है जो कि आपका होगा स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट। तो आप अगले स्टेप पे आ जाते हैं। स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट क्या है, least of T D N, V D S B और वी डी पी बी। तो आप देखें लीस्ट सेलेक्ट कर लें, तो लीस्ट आपकी है पहली टी डी एन आ रही है four seven four point six eight, दूसरी आ रही है आपकी, आ, दूसरी आ रही है आपकी ये six one nine point eight seven और तीसरी आपकी वैल्यू आ रही है seven zero eight point four eight. तो आप देखेंगे सबसे लीस्ट आपको दिख रही है फर्स्ट जो आपने निकाली थी four seven four point six eight, तो जो आपकी हो जाएगी स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट। तो इन तीनों में लीस्ट क्या आ रही है टी डी एन, तो स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट आ गई four seven four point six eight, जो कि design strength in rupture of, rupture of critical section of plate. अब आपको सेकंड निकालनी है, आपने निकाल लिया, अब आपको निकालनी है स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, तब आप इफिशियंसी निकाल पाएंगे। तो स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट क्या होता है इसका बता देता हूँ, पेज नंबर थर्टी पे आपको गिवन है ये, थर्टी टू पे। तो ये थर्टी टू पे design strength due to yielding of gross section, ये T D G A G F I upon gamma M O, यही होता है आपका strength of solid plate in gross gross section due to yielding of gross section. तो टी डी जी हो गया जहाँ पे एफ आई यील्ड स्ट्रेस है। तो आप देखेंगे टी डी जी होता है A G F I upon gamma M O, जहाँ पे ए जी है आपका ग्रॉस सेक्शनल एरिया। तो ग्रॉस क्या होता है, ग्रॉस सेक्शनल एरिया जो लेंथ मल्टीप्लाई बाय थिकनेस। तो ग्रॉस एरिया क्या होगा, आप मेन प्लेट की बात करें, इसके अंदर आपको बी इंटू टी करेंगे तो बी आपका टू हंड्रेड है और थिकनेस आप एटीन लेंगे, ना कि आप थिकनेस लेंगे वो मैंने बताई थी जहाँ पे आपने ट्वेल्व लिया था हमने यहाँ पे, ये वाली थिकनेस आपको नहीं यूज़ करनी क्योंकि ये ग्रॉस एरिया ऑफ प्लेट की बात कर रहा है। अगर ये प्लेट की बात कर रहा है तो यहाँ पे आपको थिकनेस एटीन एम एम लेनी है, ना कि ट्वेल्व एम एम। तो एक चीज़ का आपको यहाँ पे भी ध्यान रखना होगा। तो ए जी हो गया B into T two hundred into eighteen, तो ये आया two hundred eighteen into two five zero F I upon gamma M O की वैल्यू होती है वन पॉइंट वन जीरो, आपका ये निकल के आएगा eight one eight point one eight kilo newton.
तो एफिशिएंसी आपकी निकल के आएगी strength of joint T D N upon strength of solid plate T D G. तो टी डी जी, टी, ये टी डी एन हो गया और T D G multiply by hundred क्योंकि परसेंटेज है, तो ईटा आएगा आपका four seven four point six eight upon eight one eight, ये वाला अपॉन ये करेंगे मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड किया तो fifty eight point zero one percentage आपका आंसर आएगा। तो ये है आपकी एफिशिएंसी ऑफ बट जॉइंट का क्वेश्चन, जिसमें एफिशिएंसी आपकी निकल के आई fifty eight point zero one percentage. तो ये था आपका एफिशिएंसी ऑफ बट जॉइंट का क्वेश्चन। अगर आपको इसमें कुछ भी समझ नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe to my channel, और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना आपके दोस्तों के साथ। तब तक के लिए अगली वीडियो में हम मिलते हैं आपसे। Thank you.